स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में सीखा था, किस तरीके से प्रोजेक्टाइल मोशन कितने टाइम के लिए हवा में रहता है, टाइम ऑफ फ्लाइट, उसकी इक्वेशन निकाली थी हमने, और कितनी मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज है, कितनी दूर तक वो जा सकता है, और मैक्सिमम हाइट वो कितनी रीच करता है। तो ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा था। आज हम समझेंगे uniform circular motion के बारे में। अब इस टर्म को ही एनालाइज करते हैं, इससे हमें कुछ हिंट मिलने वाला है। Uniform circular motion, तो ये सर्कुलर मोशन है। Motion means particle would be moving in a circular, गोल गोल चक्कर लगा रहा है। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म का मतलब है इसमें कोई चीज यूनिफॉर्म है, यानी कि कोई चीज कांस्टेंट रहने वाली है। अब चूँकि ये पार्टिकल, मान लिया कि ये पार्टिकल है जो कि गोल गोल घूम रहा है, चक्कर लगा रहा है कुछ इस तरीके से, it is moving anti clockwise, तो इसमें, इसके मोशन में कुछ चीज यूनिफॉर्म है। Uniform circular motion में मोशन है, यानी कि इसके पास velocity है, और हमें पता है velocity के पास दो चीजें होती हैं, एक तो magnitude होता है और दूसरी डायरेक्शन होती है, प्लस डायरेक्शन। अब ये हर पल मूव कर रहा है, सर्कुलर मोशन है इसका, तो इसकी जो डायरेक्शन है it is changing every moment. तो ये तो चीज चेंज हो रही है, it is changing every moment, ये चीज तो चेंज हो रही है, डायरेक्शन तो चेंज हो रही है। तो फिर क्या चीज यूनिफॉर्म है, क्या चीज हमें एक जैसी देखने को मिलेगी, क्या चीज कांस्टेंट है? It is the magnitude. तो uniform circular motion में velocity का मैग्नीट्यूड वाला कंपोनेंट हमें कांस्टेंट देखने को मिलता है। So magnitude of the velocity is constant in the uniform circular motion. अब हम बात करते हैं एक्सेलरेशन की। आखिर एक्सेलरेशन होता क्या है? एक्सेलरेशन जो होता है change in velocity with a change in time. अगर velocity में चेंज हमें देखने को मिल रहा है टाइम के चेंज के साथ साथ, तो मैं बोलूंगा yes it is an accelerated motion. अब हम बात करते हैं velocity की। Uniform circular motion में velocity का magnitude तो कांस्टेंट है, तो magnitude में हमें चेंज नहीं देखने को मिलेगा, पर direction is changing every moment. और velocity में अगर magnitude या डायरेक्शन किसी एक में भी चेंज आता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो इसका मतलब एक्सेलरेशन जो है वो जीरो नहीं है, एक्सेलरेशन की कुछ वैल्यू होने वाली है। सो, Uniform circular motion में मैग्नीट्यूड तो कांस्टेंट है velocity का, पर डायरेक्शन चेंज हो रही है हर पल। हर पल डायरेक्शन चेंज हो रही है टाइम के साथ तो एक्सेलरेशन भी है। एक्सेलरेशन है तो इसका मतलब uniform circular motion एक तरह का accelerated motion कहलाएगा। Uniform circular motion is an accelerated motion. तो हम ये कह सकते हैं इसमें एक्सेलरेशन हमें देखने को मिलेगा। तो यही चीज हम डिराइव करेंगे, अगर uniform circular motion accelerated motion है तो उस एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होने वाली है। तो चलिए करते हैं इसको। तो सबसे पहले हम ये करते हैं, मान लिया कि जो हमारा पार्टिकल है वो इस पॉइंट पे है, इस पॉइंट को मैंने ले लिया पॉइंट ए, जो कि अगर हम बात करें ये सेंटर है इसका, सेंटर को मैंने ओरिजिन मान लिया और इसके जो पोजीशन कोऑर्डिनेट है या पोजीशन वेक्टर है उसको मैं इस तरीके से जोड़ देता हूँ और इसको आर वन से रिप्रेजेंट करता हूँ। और मान लेते हैं कुछ टाइम के बाद ये ए से यहाँ पे आ जाता है बी पर, और यहाँ पे इसके पोजीशन कोऑर्डिनेट हो जाते हैं R two, R one and R two. और ए और बी जो पोजीशन है वहाँ पे जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है डेल्टा थीटा मैंने बोल दिया। और अगर हम बात करें इनको मैं जोड़ूं पॉइंट ए और पॉइंट बी को तो मुझे डिस्प्लेसमेंट देखने को मिलने वाली है और ये मेरा हो जाएगा R two minus R one delta R बोल दिया इसको मैंने, displacement, A B is the displacement. ठीक है, अब पॉइंट ए पर, अब ये uniform circular motion है, मोशन में है, घूम रहा है, तो पॉइंट ए पर जो velocity होगी वो टेंजेंट होगी पॉइंट ए के, कुछ इस तरीके से। इसको मैं ले लेता हूँ, ये बन गया टेंजेंट, इसको मैंने ले लिया we one और पॉइंट बी पर velocity अगेन पॉइंट बी के टेंजेंट होगी कुछ इस तरीके से, और इसको ले लिया हमने we to. अब we, we one और we to को हम यहाँ पे उठा के ले आते हैं प्लेन पर, थोड़ा समझने में आसानी हो जाएगी हमें। ये मैं यहाँ पे उठा के ले आया we to को और we one को कुछ ऐसे ले आया, ये we one हो गया और ये we to हो गया, और मैंने इसको ये कुछ इस तरीके से जोड़ दिया और ये हो गया V two minus V one या डेल्टा we हो गया। अब हम we one जो है वो 90 परपेंडिकुलर है पोजीशन वेक्टर आर वन के, सिमिलरली we to जो है वो परपेंडिकुलर है पोजीशन वेक्टर are to के। आर वन और are to के बीच में एंगल है डेल्टा थीटा, तो वी वन और we to के बीच में बाय सिमेट्री एंगल होगा डेल्टा थीटा। और अगर मैं बात करूँ मैग्नीट्यूड की, आर वन और are to का अगर जो मैग्नीट्यूड है, अभी डायरेक्शन की हम नहीं बात कर रहे, आर वन और are to का जो मैग्नीट्यूड है वो इक्वल है, that is the radius of the circle. Similarly velocity का जो मैग्नीट्यूड है वी वन और we to वो भी कांस्टेंट है, यानी कि वी वन और we to का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, इनकी जो एरो की जो लेंथ है that is same और इनके बीच में एंगल is delta theta. तो ये अगर मैं बात करूँ, इसको नाम ले देता हूँ A O B, triangle A O B, और इधर देता हूँ पी क्यू आर, ये सिमिलर हो जाएँगे, एंगल इनके बीच में डेल्टा थीटा ही है, और जो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स, दोनों आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो दोनों कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स की जो रेशियो है वो भी कांस्टेंट हो जाएगी। तो बाय सिमेट्री हम ये कह सकते हैं triangle A O B is similar to triangle P या आर क्यू पी, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, जो कि अब हम रेड पेन से लिखेंगे, इनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स की जो रेशो है that would be constant. जैसे कि अगर मैं एक तरफ लेता हूँ डेल्टा वी, डेल्टा वी लेता हूँ, तो इधर हम लेंगे डेल्टा आर, इसकी जो रेशो है वुड बी इक्वल टू, अगर इधर लेता हूँ वी वन तो इधर हो जाएगा आर वन, इनकी रेशो कांस्टेंट है because triangles are similar. अच्छा, एक चीज और आप देखें, ये जो ए बी है डेल्टा आर और इधर जो डेल्टा वी है, अगर हम ध्यान से देखें थोड़ा सा, तो ये डेल्टा आर मैंने बना लिया बिल्कुल ए बी के पैरेलल, और ये मैंने बना दिया delta V, this is delta V और दिस इज डेल्टा आर। ये दोनों आपस में कैसे दिख रहे हैं आपको? परपेंडिकुलर हैं, डेल्टा वी डेल्टा आर के परपेंडिकुलर है। और अगर मैं ये जो ट्रायंगल है पी क्यू आर, इसको मैं थोड़ा सा डिस्प्लेस करके डेल्टा आर के पास ले जाऊँ, तो ये जो हमारा डेल्टा वी है ये कुछ इस तरीके से जाएगा अंदर, इस तरीके से। तो एक चीज हमें ये पता लग गई डायग्राम के जरिए, जो डेल्टा वी है वो कहाँ की तरफ जा रही है? Towards the centre, it is pointing towards the centre, pointing towards the centre. तो मुझे डायरेक्शन भी पता लग गई, towards the centre of the circle, centre of the circle. ये एक बहुत बड़ी चीज हमें पता लगी कि हमने डायग्रामेटिकली देखा towards the centre of the circle, और परपेंडिकुलर है डेल्टा वी जो है, delta V is perpendicular to delta R. जो velocity का चेंज है वो परपेंडिकुलर है डिस्प्लेसमेंट के, और Change in velocity is towards the centre of the circle. तो ये चीज़ हमें पता लगी, जो कि काम आएगी हमें एक्सेलरेशन की डायरेक्शन को पता करने में। आगे बढ़ते हैं। अभी हमने ये रिलेशनशिप डिराइव किया, इसको मैंने वन कर दिया। अब क्या करते हैं, अब मैं इसको थोड़ा डेल्टा आर को राइट हैंड साइड ले जाता हूँ। Delta V is equal to V one upon R one times delta R. अब हम क्या करेंगे, लिमिट लगाते हैं। लेट्स से दोनों तरफ डेल्टा टी से डिवाइड कर देते हैं, divided by delta T on both sides. फिर उसके बाद मैं लिमिट लगाता हूँ, limit delta T tends to zero, मतलब कि बहुत छोटा टाइम इंटरवल ले रहा हूँ मैं, बहुत छोटा टाइम इंटरवल। इधर भी हमने लिमिट लगा दी delta T tends to zero, बहुत छोटा हम टाइम इंटरवल ले रहे हैं। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे delta V upon delta T क्या होगा, ऑब्वियसली वो एक हमें इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन पता लग जाएगी। जैसे ये मान लेते हैं दिस इज द सर्कल, इसमें सर्कुलर मोशन हो रहा है और ये सेंटर है, ये एक पोजीशन है और डेल्टा टी बिल्कुल छोटा टाइम पीरियड हम ले रहे हैं तो एक कोइंसाइड कर जाएगी और यहाँ पे हमें इस पॉइंट पी पर एक्सेलरेशन पता लग जाएगा। We have taken very small time period which tends to zero, limit लगा दी तो हमें एक्सेलरेशन मिलने वाला है उस पॉइंट ऑफ टाइम पे। Delta V upon delta T, limit delta T tends to zero, मुझे एक्सेलरेशन मिल गया। और दूसरी तरफ limit delta T tends to zero, delta R upon delta T, change in displacement, net displacement upon time, मुझे velocity मिल गई। So V one upon R one times V. अब uh, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो वी वन है वो हमारी क्या हो जाएगी, वी के ही बराबर है। तो और जो आर है, आर वन पोजीशन वेक्टर है, वो रेडियस है, दिस इज द रेडियस. ये आप देखेंगे आर वन क्या है, एक तरह से रेडियस है सर्कुलर पाथ का। तो हम क्या करेंगे, वी वन की जगह we put कर देते हैं और ये कैपिटल आर जो कि रेडियस को रिप्रेजेंट करता है टाइम्स we, ये हमारा एक्सेलरेशन हो गया जो कि बन जाएगा वी स्क्वायर अपॉन आर. और इसकी डायरेक्शन क्या होगी एक्सेलरेशन की, टुवर्ड्स द सेंटर, सेंटर की तरफ होगा और इसे Centripetal acceleration भी बोलते हैं, जिसका मतलब है सेंटर सीकिंग, Centripetal acceleration भी बोलते हैं इसको। तो हमारा जो एक्सेलरेशन है वो आ गया v square upon R या डिवाइडेड बाय आर. इस तरीके से हमने अपना एक्सेलरेशन निकाला। अच्छा, एक चीज़ है, अगर मैं बात करूँ एंगुलर स्पीड की, एंगुलर स्पीड को हम यूजली रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा से। तो एंगुलर स्पीड हो गई change in angle with respect to time, angular speed change in delta, that is delta theta divided by delta T. Angle में कितना चेंज आया विद रिस्पेक्ट टू टाइम हमें एंगुलर स्पीड बताती है। और अगर मैं बात करूँ डेल्टा थीटा की, वो होता है delta R divided by R one या are to, या हम ले लेते हैं रेडियस ऑफ द, जो आर वन है एक्चुअली रेडियस है सर्कुलर पाथ का, तो हम इसको आर ले लेते हैं, कैपिटल आर। अगर डेल्टा टी हमारा बहुत छोटा हो जाए, टाइम पीरियड जो है हमारा, उसको हम बिल्कुल छोटा टाइम पीरियड ले लें, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो डेल्टा आर है और ये जो आर्क है ये सेम हो जाएगा, कोइंसाइड कर जाएगी। तो हम एक तरह से डेल्टा आर जो है इक्वल्स टू जो आर्क ए बी है उसके बराबर हो जाएगा when delta T tends to zero. और उस पॉइंट पे अगर हम अपनी एंगुलर velocity निकालें उस वो कैसे आएगी, तो डेल्टा थीटा की जगह मैं ये वैल्यू पुट कर देता हूँ delta R upon capital R. Omega is equal to हम delta R upon capital R delta T. मैंने डेल्टा थीटा की वैल्यू पुट कर दी डेल्टा आर अपॉन आर, तो इस तरीके से आ गए। Delta R upon delta T क्या होता है, velocity होती है, जो कि आ गई we upon are. तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं रिलेशनशिप velocity और एंगुलर स्पीड के बीच में ओमेगा आर। तो जो velocity है that is equals to omega R के बराबर होती है। और अगर हम बात करें, अगर हम v is equal to omega R put कर दें तो उस केस में हमारा एक्सेलेरेशन क्या हो जाएगा, तो उस केस में मेरा एक्सेलेरेशन हो जाएगा, अगर मैं v की वैल्यू ओमेगा आर पुट कर देता हूँ, ओमेगा आर का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर, जो कि हो जाएगा omega square R square divided by R, जो कि बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर. तो एक और इसका फॉर्म आ गया एक्सेलेरेशन का। अगर हमें एंगुलर स्पीड पता है, सर्कुलर पाथ का रेडियस पता है, तो हम एक्सेलेरेशन पता कर सकते हैं। और दूसरे किस तरीके से पता कर सकते हैं, एक एक्सेलरेशन की एक और फॉर्म लेते हैं। देखिए पहली फॉर्म हमने निकाली वी स्क्वायर अपॉन आर, दूसरी फॉर्म निकाली omega square R, omega angular speed है, वी हमारी velocity है। अब अगर ओमेगा जो है that is equals to two pi by T, ये टाइम पीरियड होता है एक सर्कुलर पाथ करने में कितना टाइम लगा, या इसको इस तरीके से भी ले सकते हैं two pi mu, time period और फ्रीक्वेंसी में इनवर्स रिलेशनशिप है, तो ओमेगा हो गया टू पाई म्यू।
अगर हम ओमेगा की वैल्यू टू पाई म्यू यहाँ पुट करते हैं तो हमारे पास एक्सेलरेशन की एक और फॉर्म आ जाएगी। तो एक्सेलरेशन की एक और फॉर्म क्या आ जाएगी, हम ओमेगा की जगह पुट कर देंगे two pi mu square capital R, जो कि आ जाएगी four pi square mu square R. तो centripetal acceleration की फॉर्म एक ये आ गई। तो हमने इस तरीके से तीन फॉर्म्स निकाल ली एक्सेलरेशन की। ये फर्स्ट वन, ये हमारी हो गई दूसरी ओमेगा स्क्वायर आर, और ये हो गई हमारी तीसरी। तो इस तरीके से हमने एक्सेलरेशन को, centripetal acceleration को कि uniform circular motion में एक्सेलरेशन की क्या वैल्यूज हैं उसको अलग-अलग फॉर्म्स में हमने डिराइव किया। Thank you.